गुरु है तो भरोसा है। एक ऐसे ग्रह जो इस समय पर वृषभ राशि के अपने राशि पर ही विद्यमान है। एक ऐसे ग्रह जिन्हें भाग्य का कारक कहा जाता है। ज्योतिष में इन्हें जीवा कहा गया है और यही ग्रह वक्री अवस्था पर आ रहे हैं, ठीक 9 अक्टूबर से लेकर 4 फरवरी सन 2025 तक। चार महीने का कार्यकाल होगा इनका वक्रत्व अवस्था में और इस दरमियान कुछ विशेष जागृति, विशेष अनुभूतियों के साथ-साथ कुछ सावधानियों को भी हमें रखने की आवश्यकता है। आपने अनेक वीडियो देखे होंगे इस गुरु के वक्रत्व अवस्था को लेकर। सबने अपने अपने ज्ञानानुसार आपको लाभान्वित किया है। आज हम अपने अनुभव के आधार पर आपसे कुछ बातें हैं जो साझा करने जा रहे हैं। हम यही चाहेंगे कि इन चार महीनों में आपके मंजिल तक आप पहुंच पाएं, आपकी यात्रा सफल हो। अब मोहे भा भरोस हनुमंता, बिन हरि कृपा मिला ही नहीं संता। विभीषण जी को भी एक भरोसा था जब उन्होंने हनुमान जी को देखा था कि अब हनुमान जी मेरे घर पर आए हैं, मेरे द्वार पर आए हैं, अब मुझे ज्ञात हो गया कि अब मुझे श्री राम जी अर्थात मेरा भाग्य तत्काल अर्थात जल्दी ही मुझे प्राप्त हो जाएगा। और ठीक इसी प्रकार से आज गुरु के वक्री अवस्था को हम जानने जा रहे हैं, क्योंकि हम तो हार चुके हैं अपनी दुनिया से, हमने अपना सब कुछ करके देख लिया है, लेकिन हे प्रभु अब तेरी बारी है, तू मुझे डुबा दे या बचा दे। दुनिया से मैं हारा तो आया तेरे द्वार, यहाँ से मैं जो हारा कहाँ जाऊँगा सरकार, यहाँ से मैं जो हारा कहाँ जाऊँगा सरकार। मेरा तो क्या है, मैं तो दुनिया से हारा, पूछेगा तुमसे ही ये संसार सारा। डूब गई क्यों नैया तेरे रहते खेवनहार, डूब गई क्यों नैया तेरे रहते खेवनहार। यहाँ से मैं जो हारा कहाँ जाऊँ मैं सरकार, यहाँ से मैं जो हारा कहाँ जाऊँ मैं सरकार।
आज भरोसा है उसी गुरु पर, उसी भगवान पर कि इस वक्री अवस्था में बहुत कुछ हमारे जीवन पर वो प्रदर्शित करा पाएंगे। आज इसी गुरु पर चर्चा करते हैं। ठीक वृषभ राशि के अपने लग्न पर ही, अपने राशि पर ही आधारित हैं गुरु इस समय पर। और चूंकि देवगुरु बृहस्पति के अंदर चेष्टा बल की वृद्धि हो गई है, अर्थात इनके पास अब वो पावर है कि यदि वो शुभ परिणाम देंगे तो भी तीन गुना प्रदान करेंगे और यदि कोई अशुभ परिणाम देंगे तो वो भी तीन गुना फल की वृद्धि करेंगे। ज्ञात हो आपको कि आपके अपने राशि पर ही देवगुरु बृहस्पति विराजमान हैं। इस कारण से ये कभी भी आपको बुरा प्रतिफल प्रदान नहीं करेंगे। हालांकि एक ऐसा भी कार्य होगा जिस पर हमें सावधानी रखने की आवश्यकता होगी। आपको स्वतः ही पता चल जाएगा इस वीडियो के माध्यम से कि कहाँ हमें ध्यान रखने की आवश्यकता है। और तीन स्थान ऐसे होंगे जहाँ पर गुरु के गंगा जल की बारिश हो सकती है, वहाँ पर कृपा की बरसात हो सकती है, और वही प्रारंभ करते हैं। राशि पर ही इस समय पर गुरुदेव विराजमान हैं। और चूंकि कोई ग्रह जब चेष्टा बली हो गया, अर्थात इनका जो प्रभाव है इस समय पर एक घर पीछे का प्रभाव भी देखने को मिलेगा। एक घर पीछे के अर्थात लगन से एक घर पीछे बारहवां घर का प्रभाव भी देखने को मिलेगा। यदि हम खर्चों से परेशान हैं, निरंतर खर्चे अधिक हो रहे हैं, चाह करके भी उन खर्चों पर कोई विराम नहीं लग रहा है, तो देवगुरु बृहस्पति का परिणाम अब हमको बारहवें घर से मिलना जब प्रारंभ होता है तो उन खर्चों में, उन हानियों में हमको लगाम लगते हुए नजर आएगी। कोई विदेश संबंधी कोई काम है, कोई आयात निर्यात से जुड़ा हुआ आप काम करते हैं, यहाँ पर गुरु की कृपा अर्थात ईश्वर की कृपा देखने को मिलेगी। गुरु के पास तीन दृष्टियां हैं और इस समय पर चूंकि ये चेष्टा बली हो गए हैं, इस कारण से उस घर का परिणाम हमको ज़्यादा मजबूती से प्राप्त होगा। एक, दो, तीन, चार, पाँच, पंचम दृष्टि पंचम भाव पर ही पड़ेगी। संतान से जुड़े हुए कोई परेशानियां हैं उस पर विराम लगेगी और देवगुरु बृहस्पति उसे जागृत करेंगे। अर्थात संतान से जुड़े हुए विशेष अनुभूतियों को, विशेष कार्य की संपन्नता को आप इस समय पर आत्मसात कर सकते हैं अपने जीवन में। जो विद्यार्थी हैं, जिनके विद्या के स्तर को काफ़ी अच्छा बढ़ाना चाहते हैं, ऊंचाई पर पहुंचना चाहते हैं, तो देवगुरु बृहस्पति की पंचम दृष्टि पड़ रही है, अर्थात कुछ नया ज्ञान, नया नॉलेज आपको प्राप्त होगा।
पंचम भाव स्वयं के हमारे बुद्धिमत्ता का है और बुद्धि के स्थान पर ज्ञान के स्वामी गुरु की दृष्टि का पड़ना एक नए ज्ञान की अनुभूति हमें प्राप्त होती है। ईश्वर के प्रति आस्थावान हम बनते हैं, ईश्वर के प्रति जागृति होती है। पूर्व में जो हमने पुण्य किए हैं वो पुण्य इस समय पर जागृत हो सकते हैं। देवगुरु की पंचम दृष्टि पंचम भाव पर विद्यमान रहेगी। इनकी जो सातवीं दृष्टि है वो सीधे सप्तम भाव पर पड़ेगी। सप्तम भाव आपके दाम्पत्य जीवन का होता है। किसी कारण से जीवन साथी या जीवन संगिनी को लेकर हम परेशान हैं या उनके स्वास्थ्य को लेकर हम परेशान हैं तो देवगुरु बृहस्पति की गंगा जल के समान दृष्टि पड़ रही है, अर्थात दाम्पत्य जीवन की अशांतियों पर विराम लगेगा। यही स्थान आपके व्यापार का होता है, इसलिए व्यापारिक स्तर को भी एक विशेष अनुभूति की प्राप्ति होगी, एक विशेष श्रेष्ठता की प्राप्ति होती है। मित्रों का सपोर्ट मिलता है इस समय पर, क्योंकि गुरु अर्थात ईश्वर और ईश्वर से बड़ा कोई हमारा मित्र नहीं होता। और यही कारण होगा कि हमारे व्यापार में, दाम्पत्य जीवन में हम हमको किसी विशेष व्यक्ति का सहारा या किसी विशेष मित्रों का सहारा प्राप्त हो सकता है। गुरु के पास जो नवम दृष्टि है वो सीधा पड़ता है नवम भाव पर, और नवम स्थान होता है हमारे किस्मत का, हमारे भाग्य का। सब कुछ किया हमने, लेकिन यदि भाग्य हमारा साथ नहीं दे रहा है तो यहाँ देवगुरु बृहस्पति के अंदर चेष्टा बल वाली दृष्टि आ रही है नवम भाव पर। किस्मत का साथ मिलना, भाग्य का साथ मिलना, उच्च शिक्षा की प्राप्ति होना। इस समय पर आप ज़्यादा धर्मवान बनते हैं, अपने धर्म के प्रति आपकी कट्टरता बढ़ती है, अपनी आस्थाओं को आप प्रबल कर पाते हैं। इस समय पर कोई तीर्थ यात्रा का संजोग बनता है। नवम भाव प्रभावी है। पिताजी से जुड़े हुए यदि कोई परेशानी है तो उन परेशानियों का अंत होता है। यदि कोई सीनियर उच्च अधिकारियों का अधिकारियों का सपोर्ट नहीं मिल रहा है तो अब गुरु की दृष्टि नवम भाव पर है, मेरे उच्च अधिकारी भी मेरे अनुकूल इस समय पर रहेंगे। एक स्थान ऐसा है जहां पर हमें सतर्क रहने की आवश्यकता होगी और वो है जहां पर देवगुरु बृहस्पति विराजमान हैं। तुलसी भरोसे राम के निर्भय होकर सोए, अनहोनी होनी नहीं होनी हो सो होए। तो इस समय पर देवगुरु बृहस्पति स्वयं लग्न पर रहेंगे। हमको एक सावधानी रखनी होगी, अपने स्वास्थ्य पर रखनी होगी। माना जाता है गुरु जहां पर बैठते हैं उस स्थान की हानि करते हैं। माना जाता है स्थान हानि करे जीवा। इसलिए स्वास्थ्य पर अपना ध्यान रखना ये आपका परम कर्तव्य होना चाहिए।
कुछ भी यदि स्वास्थ्य में नरमा गर्मी दिखे तो उसे नज़रअंदाज बिल्कुल नहीं कीजिएगा। उसके लिए जो आवश्यक जो चिकित्सा पद्धति की आवश्यकता है उसको ध्यान देते हुए अपने स्वास्थ्य पर ध्यान दीजिएगा। इसके अलावा देवगुरु बृहस्पति का कहीं से कोई नेगेटिव परिणाम आपके अपने वृषभ राशि पर नहीं पड़ेगा। इनका प्रभाव ही उचित हो गया, उत्तम हो गया। कैसे देवगुरु बृहस्पति को हम जागृति अवस्था में रख सकते हैं, इसके लिए ध्यान दीजिएगा। जो आपके गुरुवर हैं उनका आश्रय लीजिएगा। जो आपको गुरु मंत्र प्राप्त है उस गुरु मंत्र का बारंबार जाप जपन करना, पठन करना आपके लिए श्रेष्ठ अनुभूतियों को उपस्थित कराएगा। कलयुग केवल नाम अधारा, सुमर सुमर जन उतरही पारा। गुरु देवता लग्न पर हैं, इसलिए जिस ईश्वर के प्रति आपकी आस्था है, हनुमान जी हों, भगवान शिव शंकर जी हों, राम जी हों अथवा कृष्ण जी हों, उन पर अपना भरोसा कायम रखिएगा। यही गुरु हैं जो आपके अपने राशि पर ही वक्री हो रहे हैं, तो उस भरोसे को भगवान कभी भी खाली हाथ आपको जाने नहीं देंगे। उस भरोसे की भगवान लाज रखेंगे। और यही है आपके लिए सबसे सुंदर प्रभाव देवगुरु बृहस्पति का। तीर्थ याटन कीजिएगा, कोई तीर्थ स्थल जाइएगा, अपने घर में जो भगवान जी विराजमान हैं, जो कोई प्रतिमा है, कोई फोटो है भगवान जी की, उसकी साफ सफाई रखना, उस पर धूप दीप लगाना, पुष्प अर्पण करना, यही तो है धर्म की स्थापना। अर्थात जब गुरु को हमको मजबूत करना है, हम धार्मिक जब हो जाते हैं तो ये गुरु हमारा मजबूत होता है। हो सकता है आपके पास समय न हो इन धार्मिक कृत्यों का, लेकिन अपने अंदर सात्विकता को मौजूद रखना इस गुरु तत्व की बढ़ोतरी करता है, जिसका सीधा संबंध हमारे भाग्य के उपलब्धि से होता है। गुरु मंत्र का जाप कर सकते हैं। यदि आपने गुरु दीक्षा नहीं लिया है तो सारे संसार के एक ही गुरु हैं, भगवान भोलेनाथ। उनके मंत्र नमः शिवाय का जाप करना इस गुरु के बल की वृद्धि करता है, अथवा ओम ब्रीम बृहस्पतये नमः का मंत्र जाप आप कर सकते हैं। उम्मीद है आप सबने इसे समझा है, आप सबने इसे जाना है। यदि आपने इसे समझा है, जाना है, मेरे समझाने का प्रयास यदि आपको सार्थक लगा हो, मेरे समझाने का तरीका यदि आपको सार्थक लगा हो, तो हर बार की भांति इस बार भी अपना प्यार भरा लाइक और कमेंट करना कभी मत भूलिएगा। बहुत मोटिवेशन मिलता है हमें कि हमने अच्छा काम किया है और वृषभ राशि ने हमें प्रोत्साहित किया है। और हाँ, यदि अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। पुनः एक बार फिर आप सभी का दिवस बहुत मंगलमय हो, इन्हीं शुभकामनाओं के साथ। जय श्री राम।